Hello friend, welcome back to my YouTube channel. मैं हूँ वर्षा और आप देख रहे हैं लाइफ मंत्रा वाइब वर्षा। तो फ्रेंड, अभी सुबह का टाइम हो रहा है, तो अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े आठ।
गुन्नू क्या हो गया आपको? हम्म?
तो हम लोग सभी जग गए हैं, गुन्नू भी जग गई, इसकी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है।
बैठ जाओ, चलो बैठ जाओ।
और ये मैंने चाय बना ली है, अभी मैं चाय पी रही हूँ। तो चाय वाय पीने के बाद बस फिर इसको बेड को सेट कर दूँगी। थोड़ी बहुत मैंने वीडियो रिकॉर्ड की है, बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं की है क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है। मतलब टाइम के लिए तो यार काम भी नहीं है कुछ, पर फिर भी पूरे दिन गुन्नू के साथ में ही हो जाता है। तो अभी मैं गुन्नू को खाना खिला रही हूँ, बस खाना खिला के इसको तैयार कर दूँगी और मैं भी नहाने के लिए चली जाऊँगी। अभी गुन्नू को लेके जाना है दस बजे थेरेपी कराने के लिए। तो पहले मैं इसको खाना खिला रही हूँ, उसके बाद मैंने कपड़ों को धुलने के लिए लगा दिया है। तो ये हमारे कपड़े भी धुल गए हैं, बस मैंने इनको नीचे ही डाल दिया है, ऊपर डालने के लिए मैं नहीं गई थी क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था इतना, दस बजे निकलना है। तो सर्दियों में तो बहुत जल्दी दस बज जाते हैं। तो देखिए अभी मैं आ गई हूँ गुन्नू की थेरेपी कराने के बाद। हाँ तो अभी टाइम हो रहा है आई थिंक साढ़े बारह या फिर पौने एक का टाइम है ये। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ खाना। तो खाना मैं सिर्फ अपने लिए बना रही हूँ, बाकी सब लोगों ने खाना खा लिया है। खाने में आज बनी है रोटी एंड गाजर आलू की सब्ज़ी। तो आटा मैं पहले ही लगा के रख गई थी और सब्ज़ी दीदी ने बना ली है और खाना भी उन्होंने सब लोगों के लिए बना दिया था। हमारे घर में क्या है ना, जब भी कोई भी खाना खाता है तो फटाफट से हम तभी गरम गरम रोटियाँ बना देते हैं। और गुन्नू भी इधर सोने की तैयारी में है, इसको मैंने खाना पीना खिला दिया है। बस खाना पीना खाने के बाद में मैं किचन को साफ़ कर दूँगी और जो बर्तन साफ़ किए हुए रखे हैं उनको मैं लगा दूँगी। तो यही होता है सुबह से और दोपहर तक का काम, खाना पीना बनाना। और बस एक काम बढ़ गया है गुन्नू को थेरेपी के लिए लेके जाना, और फिर घर पे भी मेरे को दो बार करानी पड़ती है, तो सारा टाइम मतलब काफ़ी सारा टाइम गुन्नू के साथ में ही निकल जाता है। ये मैंने गुन्नू की बोतलों को बॉईल करने के लिए रख दिया है, किचन को क्लीन कर दिया है। ये बर्तन मैंने सिंक में डाल दिए हैं, बर्तन वाली आएगी वो इनको साफ़ कर जाएगी। बस अभी मैं गुन्नू को सुला दूँगी क्योंकि अभी दो बज रहे हैं, तो अभी मैं गुन्नू को सुला दूँगी। तो देखिए गुन्नू सो रही है और इस टाइम पे टाइम हो रहा है साढ़े चार का। तो मैं जा रही हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। और जो दोपहर को बर्तन वाली बर्तन साफ़ करके गई थी उनको लगा दूँगी। दो बजे बच्चे आते हैं तो उनके लिए खाना बनता है, तो थोड़ा किचन में ऐसे ही हो जाता है, उसको भी क्लीन करना है, तो वो सब मैं कर दूँगी अभी।
तो देखिए यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाय। बहुत ज़्यादा काम नहीं होता है, बस थोड़ा थोड़ा ही काम होता है क्योंकि झाड़ू पोंछा एंड बर्तन तो वो मेड कर जाती है तो बस काम क्या बचता है खाना बनाने का। तो उसके लिए हम दो लोग हैं तो हो जाता है, इतना ज़्यादा कोई काम नहीं है। तो बस यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ और किचन को थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी, बर्तन वगैरह को मैंने लगा दिया। चाय पीने के बाद अभी हो रही है खाने की तैयारी तो इस टाइम पे साढ़े पाँच का टाइम हो रहा है तो खाने में आज हम बना रहे हैं अरहर की दाल। तो दाल हमने चढ़ा दी है, मैं आटा लगा रही हूँ और दीदी सब्ज़ी वगैरह साफ़ करके रख रही हैं और गुन्नू भी इधर ही खेल रही है, हमारे आसपास खेलती रहती है। बस उसके बाद मंदिर में दीपक जला देंगे। और देखो गुन्नू ना मेरे साथ साथ में घूमती रहती है, मैं किचन में जाती हूँ तो वो किचन में जाती है, मैं बाहर जाती हूँ तो वो बाहर जाती है। अब मंदिर में आई हूँ तो वो मंदिर में भी आ गई है, मतलब जहाँ मैं जाती हूँ वहीं पे वो आ जाती है। तो देखिए अभी छः बज रहे हैं और बच्चे भी आ गए हैं ट्यूशन से। बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं, गुन्नू भी उनके पीछे पीछे घूम रही है।
मम्मी आ गई वो। क्या लगा क्या कर रहा है तू? लगा के। बाय चाची। मैं हूँ पेपा पिग। ये है मेरा छोटा भाई जॉर्ज, ये है मम्मी पिग और ये है डैडी पिग।
ये डैडी पिग नहीं, बेबी पिग, ये है बेबी पिग।
पेपा पिग। ये ये डैडी पिग भी भी है।
तो बस हमारा खाना पीना हो गया है और अभी टाइम हो रहा है आई थिंक आठ बज रहे होंगे। तो अभी मैं जो मैंने दिन में कपड़े धुले थे उनकी तह लगा रही हूँ और जिन कपड़ों को मेरे को प्रेस करना उनको मैं प्रेस कर दूँगी। तो बस यही था मेरा आज का छोटा सा ब्लॉग। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और देखिए गुन्नू इधर ही साइकिलिंग कर रहा है। गुन्नू लग गई क्या? साइड से निकलो। तो मिलते हैं फिर से एक और नेक्स्ट अच्छे से ब्लॉग के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।